नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Phase और Line voltage के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि हम लोग three phase circuits में बार बार ये टर्म्स आता है कि Phase voltage क्या है, Line voltage क्या है, या Phase current क्या है या लाइन current क्या है। तो आप देखें तो यहाँ पर Phase voltage और Line voltage की डेफिनेशन लिखी गई है। अब मैं उसको यहाँ पे डायग्राम में भी एक्सप्लेन करूंगा कि क्या होता है। तो आप देखें यहाँ पे पहले the voltage between any line to neutral point, any line to neutral point is called the phase is such that the voltage, the phase winding is called the phase voltage, while the voltage between any two outers is called the line voltage। इसका क्या मतलब है? तो इसका क्या मतलब है उसको देखने के लिए आप देखें तो मैं यहाँ पे समझाता हूँ। किसी भी Phase और किसी भी आपका ये जो Phase है ये वाला पॉइंट, जैसे कि हम लोग एक Phase ड्रॉ करें तो इस तरीके का होगा। तो अगर ये इसका न्यूट्रल पॉइंट है और ये हमारा Phase है, तो इनके बीच का जो voltage होगा वही हमारा क्या होगा, Phase voltage होगा, that is called the EPH। तो यहाँ पर क्या है, तीन अलग अलग फेसेस को आपस में कनेक्ट करके ड्रॉ किया गया है। तो यानी कि ये जो न्यूट्रल पॉइंट है, इस न्यूट्रल पॉइंट से इस पॉइंट के बीच का voltage अगर देखें तो ये हमारा क्या होगा, Phase voltage होगा। हम EPH बोल देते हैं, E for stand for voltage, EMF के लिए। आप चाहें तो VPH भी लिख सकते हैं। ऐसे ही इसकी बात अगर करें तो यहाँ से यहाँ के बीच का voltage ये क्या होगा आपका, EPH होगा। वैसे ही अगर हम इस Phase की बात करें तो ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल से और ये जो Phase है इसके बीच का voltage क्या कहलाएगा, EPH। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे अलग अलग तीन Phase voltage, मैंने यहाँ पे स्टार कनेक्शन लिया है, आप डेल्टा से भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो अभी Line voltage की अगर हम बात करें तो Line voltage कैसे होगा? Line voltage का मतलब क्या हुआ कि कोई भी दो लाइन आउटर्स जो कि बाहर आ रहे हैं, ये और ये, या तीन आ रहे हैं आपके देखें तो तीन का मतलब ये आपका है आर, ये है आपका वाई और ये आपका है बी। इनके बीच में किन्हीं भी दो लाइन के बीच में अगर आप देखेंगे कोई एक voltage तो वो डेफिनेटली क्या कहलाएगा, Line voltage कहलाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको लिख रहा हूँ, देखिए, तो ये क्या हो गया, ERY, या इसी को EL भी बोलते हैं, Line voltage. ये Y और R के बीच के voltage को हम क्या कह सकते हैं, एक Line voltage है। वैसे ही Y और B के बीच के voltage को क्या कह सकते हैं कि ये भी एक तरीके का क्या है आपका Line voltage है, EYB। ऐसे ही B और R के बीच के voltage को भी हम क्या कह सकते हैं, Line voltage, यानी कि EBR। तो इस तरीके से यहाँ पे तीन Phase voltage हो जाएंगे और तीन Line voltage. आप चाहें तो इनको EL लिख सकते हैं Line voltage के लिए, EL। तो इस तरीके से आप देखें तो Phase voltage और Line voltage आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा कि क्या होते हैं। इसके बाद बात होती है Phase और लाइन current की। Phase current और लाइन current क्या होता है? तो Phase current और लाइन current का मतलब क्या हुआ कि जो current जो current आपकी इस पर्टिकुलर यहाँ यानी कि इस Phase में फ्लो कर रही होगी, यहाँ पर फ्लो कर रही होगी, वही current क्या कहलाएगी आपकी Phase current कहलाएगी। तो यानी कि यहाँ पर जो current फ्लो कर रही होगी यानी कि IPH ये कहलाएगी। और देखें आप तो यही current आगे जाके क्या बन जा रही है, यहाँ पे लाइन current बन जा रही है। यानी कि इस लाइन में जो current फ्लो करेगी वो क्या कहलाएगी आपकी लाइन current कहलाएगी। तो Phase में जो current फ्लो कर रही है वो आपकी Phase current, जो लाइन में कर रही है वो आपकी लाइन current कहलाएगी। बस आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि ये दोनों एक ही हैं, तो स्टार कनेक्शन में एक ही होता है, लेकिन अगर आप डेल्टा ड्रॉ करेंगे तो डेल्टा में ये डिफरेंट होता है। अगर डेल्टा की बात करें तो देखिए मैं यहाँ डेल्टा डायग्राम बना रहा हूँ, ये आपका क्या है, डेल्टा है। तो यहाँ पर यहाँ जो current फ्लो करेगी वो आपकी लाइन current होगी और इनमें जो current फ्लो करेगी वो आपकी क्या होगी, Phase current. तो अब यहाँ पर देखिए तो डिफरेंट अलग अलग लग रहा है। यहाँ पर क्या है, डायरेक्टली जुड़ा है इसलिए आपको स्टार कनेक्शन में दोनों इक्वल लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर दोनों अलग अलग हैं। तो अब ये हमारा क्या था कि Phase current और लाइन current क्या होता है या Phase voltage और line voltage क्या होता है। अगले वीडियो में हम लोग स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन या के लिए अलग अलग हम लोग डेराइव करेंगे कि Phase voltage line voltage में क्या रिलेशन होता है, Phase current और लाइन current में रिलेशन क्या होता है। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।